तो जी क्या हाल चाल है और कैसे हैं मिजाज? मैं हूँ
बाबूराव गणपतराव आपटे।
तो जी आज की जो हमारी वीडियो है ना, ये है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल। टिकटॉकर्स पे तो ये वीडियो बिल्कुल भी नहीं है। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगी।
मरियम नवाज मरियम नवाज।
तो जी यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना।
क्या ये सवेरे सवेरे क्या मेरे को यही देखने का है क्या?
तो जी बात है ये उस मनहूस घड़ी की जब डरोना पधारा, तमाम तलीमी अदारे बंद कर दिए गए, बच्चों को पढ़ाई के दरमियान से उठा लिया गया। कुछ बच्चे बेचारे रोते थे, बिलखते थे कि तलीमी अदारे बंद हो गए, हमारी स्टडी डिस्टर्ब हो गई है। लेकिन कुछ इतने को हरामी थे ना जो मेरी तरह बहुत ही ज़्यादा खुश थे कि बंद हो गया सारा कुछ। खैर जो भी हुआ सो हुआ, स्टूडेंट्स ने आखिरकार इस तल्ख हकीकत को एक्सेप्ट कर ही लिया। उन्होंने सोच लिया कि अब हमारी ज़िंदगी तलीम के बगैर ही गुजरेगी। तो बीच में से कुछ ऐसे भी खबीस थे जो कि बिज़नेस सोच के पहले से ही बैठ गए थे कि हम फ्यूचर में ये बिज़नेस करेंगे। एज you know guys के एक्सेप्टेशंस और रियलिटी में ज़मीन और आसमान का फ़र्क होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को यही सोच लेकर बैठ गई कि उन्होंने अब आगे जाके बिज़नेस ही करना है। लेकिन एक दिन आया कि जब हमें पता चला कि पंद्रह सितंबर को सब कुछ खुल रहा है। हम हो चुके हुए थे पढ़ाई से बिल्कुल बेखबर, दूर दूर तक पढ़ाई से हमारा कोई रिश्ता नाता नहीं था। बीच में ऑनलाइन का ड्रामा चला था लेकिन हमने उसको भी गोली करा दी थी। और मुझे आज भी याद है कि वो पंद्रह सितंबर किसी क़यामत के दिन से कम ना था। लेकिन भाई मुझे पहले दिन से ही यकीन था कि इस मुश्किल घड़ी से हमें कोई ना कोई तो निकालेगा, कोई ना कोई तो हमें बचाने आएगा। खैर आहिस्ता आहिस्ता दिन गुजरते गए, हमें पढ़ाई की तरफ मुश्किल से खींचो खांची करके हमें ले जाया गया, लेकिन हम फिर भी नहीं पढ़ते थे। इस फैसले से कोई खुश हो ना हो, लेकिन टीचर तबका भाई साहब बहुत ही खुश था। फिर एक वक्त आया जब मैंने अपने ख्याल से दिमाग निकाल दिया।
म्यूजिक।
ओ चलो यार ਛੱਡ ਦਿਓ, हो जाती है बंदे को गलती, माफ़ कर दियो। अच्छा जी, तो मैं कह रही थी कि मैंने अपने दिमाग से, बल्कि मैंने क्या कि सब स्टूडेंट्स ने अपने दिमाग से ये ख्याल निकाल दिया था कि अब हमें कोई ऐसी रिलैक्सेशन मिलेगी, लेकिन बिल्कुल गलत थे हम लोग उस टाइम पर, क्योंकि वो कहते हैं ना कि जब जब मुश्किलात आती है तब तब कोई ना कोई मसीहा ज़रूर आता है, और हमारे साथ भी अब बिल्कुल कुछ ऐसा ही हुआ। टीचर्स अपने पूरा किरदार अदा कर रहे थे हमारे दिमाग से chuttiyan निकालने का। वो हमें रोज़ कहते होते थे कि दिमाग से निकाल दो कि अब कोई chuttiyan होंगी, और उनकी इस तरह की फजूल बातें सुन के ना बंदा अंदर से जल भुन जाता था।
सिर्फ एक ही इंसान था जो हमारा इस दर्द को समझ पा रहे थे, वो थे हमारे शफ़क़त अंकल। शफ़क़त अंकल को ये बात बिल्कुल भी गवारा ना थी कि बच्चों पर इतना कुछ ज़्यादा जुल्म किया जा रहा है। स्वयं भगवान के रूप में उस टाइम शफ़क़त अंकल प्रकट हुए और अपनी शफ़क़त से उन्होंने 26 नवंबर को हमारे लिए chuttiyan अनाउंस कर दी और उन्होंने अपनी इस शफ़क़त से बहुत ही आला मैसेज उन टीचर्स को दिया जो कहते थे कि chuttiyan कभी भी नहीं होंगी।
ਜਾ ਟੁਰ ਜਾ ਧੀ ਦੀ।
शफ़क़त अंकल की इस शफ़क़त भरी हरकत ने मेरे दिल, फेफड़े, गुर्दे सब जीत लिए, मेरा क्या पूरी स्टूडेंट कम्युनिटी का जीत लिया। वो कहते हैं ना, डूबते को तिनके का सहारा। भाई इस बंदे की शफ़क़त ने हमारी बेरंग ज़िंदगियों में रंग भर दिए, बेजान ज़िंदगियों में जान भर दी है। ओ भाई जितना को स्वीट इनका नाम है ना, शफ़क़त, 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 वैसे ही इन्होंने शफ़क़त हमारे पे दिखाई है। मैं तो कहती हूँ कि शफ़क़त अंकल को ही हमारा प्राइम मिनिस्टर होना चाहिए और अगर शफ़क़त अंकल आइंदा सालों में हमारे प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो ये मुल्क बहुत ज़्यादा तरक्की करेगा।
पाकिस्तान का जो आने वाला दौर है ये बड़ा एक्साइटिंग दौर है।
देखा, फिर खान साहब इस बात को मानते हैं। सिर्फ शफ़क़त अंकल ही है जिनकी वजह से हमें ये सर्दियों की chuttiyan इंजॉय करने को मिल रही हैं, नहीं तो कहाँ सुबह सुबह उठते होते थे।
रुको जरा, सबर करो।
अच्छा जी, तो जाते जाते सुन लो मेरी भी बात, कोई भी बंदा इस वीडियो को लेके सीरियस रूम में ना बढ़े। वीडियो सिर्फ और सिर्फ मजाक होती है, मजाक के पर्पस पे ही होती है। तो पता है मुझे मैं लेट हूँ, तो यार वीडियो अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को दो थम्स अप, comment section में ज़रूर बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी, क्योंकि आपकी राय मेरे लिए बहुत ज़्यादा मैटर करती है। और अगर चैनल पर नए हो तो दिल की सात आठ गहराइयों से आपका वेलकम है। चैनल को करो सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी कर देना प्रेस, ताकि आप लोगों को मेरी हर नई अपडेट मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
बहुत अच्छी वीडियो बनी है यार, अखीर की वीडियो बनी है भाई, शहजादे लगे हो आप तो, गुड हो गया यार।